बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम problem 1-8A को सॉल्व करेंगे, ठीक है, financial accounting का। उसका part one and part two mean के जो रिक्वायरमेंट वन है और टू इस पोर्शन में करेंगे और जो थर्ड रिक्वायरमेंट है वो हम सेकंड पार्ट में करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो fundamental accounting principle बुक का नाम है या financial accounting हम कहते हैं। चैप्टर नंबर वन है जी इसका accounting इन बिजनेस, ठीक है, जिसमें हम मोस्टली क्या करते हैं, accounting इक्वेशंस वगैरह पढ़ते हैं। और आथर नेम क्या है, John J Wild या Kermit D Larson, मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ नाम से मशहूर है। तो John J Wild भी मशहूर है और Kermit D Larson भी मशहूर है। तो हम सॉल्व करते हैं जी, स्टार्ट करते हैं problem 1-8A को। और प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो बुक से मैं रीड आउट करता हूँ problem 1-8A का और उसकी रिक्वायरमेंट वन एंड टू को हम सॉल्व करते हैं। Curtis Hamilton started a new business and completed these transactions during December. ठीक है, कर्टिस हैमिल्टन एक शख्स है, उन्होंने एक नया बिजनेस स्टार्ट किया है और दिसंबर में उनकी जो ट्रांजैक्शंस हुई हैं उनके बारे में बताया गया है। तो दिसंबर वन की है, टू थ्री फोर इस तरह से क्या दी गई हैं, ट्रांजैक्शंस या एंट्रीज बताई गई हैं। तो रिक्वायरमेंट वन मैं पढ़ता हूँ क्या है, arrange the following assets liability and equity title in table like exhibit 1.9। तो ये एग्जिबिट 1.9 बुक का एग्जिबिट है, कह रहा है उसी फॉर्मेट को हम फॉलो करेंगे। अगर आपके पास बुक है तो वहाँ से भी आप फॉलो कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पे भी उसी फॉर्मेट को ही फॉलो करेंगे। तो एसेट्स के कौन कौन से हेड क्रिएट करने हैं या accounts, cash, account receivable, office supplies, office equipment and electrical equipment. तो अकाउंट पेएबल लायबिलिटी में और capital, withdrawals, revenue and expenses, ये तो हम क्रिएट कर लेंगे, अभी मैं क्रिएट करके दे देखो। दूसरी रिक्वायरमेंट भी इसी के साथ है, हम उसको भी सॉल्व करते हैं। Use addition and subtraction to show the effects of each transaction on the account in the accounting equations. Show new balances after each transactions. ठीक है, हर ट्रांजैक्शन के बाद हमने क्या करना है, नया बैलेंस भी बताने हैं। तो सबसे पहले तो इसका नाम लिखना है जी, हैमिल्टन, कर्टिस हैमिल्टन, जिसने हैमिल्टन इलेक्ट्रिक बनाए हैं, अकाउंट उसका ओपन कराया, हैमिल्टन इलेक्ट्रिक। Accounting इक्वेशंस बनानी है।
तो क्या फॉर्मेट होगा उस फॉर्मेट को हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये डेट का कॉलम आ जाएगा, ठीक है। जगह कम है, मैं इस वजह से थोड़ा सा कंजस्टेड होके लिख रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले accounting equation लिखनी है। accounting equation क्या है जी, एसेट्स इज इक्वल टू, ठीक है। अब मैं सबसे पहले एसेट्स लिख लेता हूँ, लिखना तो यही चाहिए, assets is equal to liability plus equity, लेकिन मैं देख लेता हूँ कि जगह जहाँ पे बचेगी, चलें मैं लिख देता हूँ assets is equal to liabilities plus equities, ठीक है। ये accounting equation लिख लेनी है। उसके बाद जो उन्होंने रिक्वायरमेंट वन में बताया कि अकाउंट के हेड क्रिएट करें, सबसे पहले कौन सा हेड क्रिएट करना है हमने, कैश का, उसके बाद अकाउंट रिसीवेबल का, उसके बाद अकाउंट रिसीवेबल के बाद ऑफिस सप्लाईज, ऑफिस सप्लाई के बाद office equipment plus electrical equipment, ठीक है। ये हमने एसेट साइड पे हेड क्रिएट करने थे। लायबिलिटी साइड में कौन से हेड क्रिएट करने हैं, नंबर वन पे जी अकाउंट पेएबल, उसके बाद इक्विटीज को एक्सपेंड करेंगे। इक्विटी के फोर एलिमेंट्स हैं, कौन कौन से हैं इक्विटी के फोर एलिमेंट्स? नंबर वन पे कैपिटल, माइनस इसमें से करेंगे ड्राइंग्स, इसमें ऐड करेंगे रेवेन्यू और माइनस करेंगे एक्सपेंस, ठीक है। तो ये एक्सपेंस को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो ये है जी फॉर्मेट। उसके बाद हमने क्या करना है, ट्रांजैक्शन स्टार्ट करनी है, उनको सॉल्व करना है। तो नंबर वन पे फर्स्ट ट्रांजैक्शन है जी दिसंबर वन की, उसको सॉल्व करते हैं। दिसंबर वन की ट्रांजैक्शन है जी, Curtis Hamilton transfer 56,000 cash from a personal saving account to a checking account, the name of the Hamilton Electric as it's as initial capital. देखिए जब भी बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो मालिक क्या करता है, कुछ पैसा अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, सरमायाकारी करता है, जिसको इनिशियल कैपिटल कहते हैं, ठीक है, या कैपिटल भी बोलते हैं। तो जब भी आप क्वेश्चन करें तो एक तो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रांजैक्शन करनी है, ठीक है, accounting equation बनाते हुए या जनरल जनरल करते हुए जो भी accounting है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रांजैक्शंस करनी है। दूसरा सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट को जहन में रखना है, ठीक है। अब बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जब बिजनेस का मालिक बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट करेगा, कैश में इन्वेस्ट करेगा, तो कैश में क्या होगा, इजाफा होगा, कैश इनफ्लो होगा और उधर से कैपिटल भी इजाफा होगा, ठीक है। तो अब उन्होंने अपने ज़ाती जो सेविंग अकाउंट था उसका, उसमें से 56,000 डॉलर हैमिल्टन इलेक्ट्रिक के अकाउंट में ट्रांसफर किए हैं। अब असूलन तो यहाँ पे कैश की जगह बैंक अकाउंट होना चाहिए था, लेकिन बुक में भी रिक्वायर्ड उन्होंने क्या किया कि कैश अकाउंट का हेड क्रिएट करें, ठीक है, उन्होंने खुद ही बता दिए हैं। तो 56,000 कैश में इजाफा होगा बैंक अकाउंट इस बिजनेस के हैमिल्टन इलेक्ट्रिक में, और जो शुरू में पैसे इन्वेस्ट करते हैं उनको कहाँ पे लिखते हैं, कैपिटल में। तो 56,000 कैपिटल में लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है दिसंबर टू की। Rented office space and paid 800 dollar cash for the December rent, ठीक है। आपने जहां पे ऑफिस बनाया, नया बिजनेस स्टार्ट किया है हैमिल्टन, कर्टिस हैमिल्टन ने, उसका रेंट है 800 डॉलर। तो जब भी देखें रेंट क्या है, बिजनेस का एक्सपेंस है, खर्चा है, तो जब भी खर्चा पे करेंगे तो साफ ज़ाहिर कैश देंगे आप, कैश आउटफ्लो होगा, और उधर से आप कहाँ पे लिखेंगे, एक्सपेंस में लिखेंगे। तो कैश में कमी होगी 800 की एंड माइनस 800 एक्सपेंस के अंदर, ठीक है। तो उसके बाद हमने क्या करना होता है, इसको बैलेंस करना होता है, ठीक है। अब ये कि मुकम्मल लाइन भी लगा सकते हैं, हर हेड के नीचे लाइन लगाना चाहें वो भी लगा सकते हैं, इस तरह कॉलम बनाना चाहें वो भी बना सकते हैं, ठीक है। मैं उसको सिंपल रखने के लिए ऐसे ही बना रहा हूँ। उसके बाद क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे। तो मैं शॉर्ट जगह कम है, बी एल लिख रहा हूँ बैलेंस के लिए। तो 56,000 ये माइनस का साइन है 800, रिमेनिंग जो बैलेंस रह जाएगा 55,200 और इक्वल टू 56,000 कैपिटल है एंड माइनस 800 का क्या है, एक्सपेंस है। तो इस तरह से ये लिख लेंगे। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है जी दिसंबर 3 की। दिसंबर 3 को क्या है जी, purchase 14,000 of electrical equipment by paying 3200 cash and agreeing to pay 10,800 balance in 30 days. देखिए आपने, मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको ट्रांजैक्शन समझा देता हूँ। ऑफिस इक्विपमेंट बाय किया है 14,000 का, उसमें से जो कैश पे आपने लिया है, कैश पे किया है, वो जस्ट 3200 दिया है, बाकी जो 10,800 है वो आपका क्या है, ऑन क्रेडिट के ऊपर है, ऑन अकाउंट के ऊपर है, उधार है आपके ऊपर, ठीक है। ये आप कब जाके देंगे, आफ्टर 30 डे, इन 30 दिनों में जाके पैसे देंगे, इन 30 डेज में। तो ऑफिस इक्विपमेंट जो बाय किया है, sorry electrical equipment, electrical equipment जो बाय किया है 14,000 का, तो अकाउंट में क्या होगा, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट तो आपके पास आ रहा है 14,000 का, तो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में इजाफा कर देंगे 14,000 का, ठीक है। बाकी कैश कितना पे किया है, 3200 कैश पे किया, तो कैश में कमी कितनी होगी, 3200 की, क्योंकि जितना कैश आउटफ्लो होगा या डिक्रीज होगा उतना कैश ही हम माइनस करेंगे। बाकी उधार पे कितना है, 10,800 की अमाउंट, ये हमारी क्या है, उधार के ऊपर है। तो जो उधार पे होते हैं, जो इन फ्यूचर हमने जाके पे, पे करने होते हैं, उनको कहाँ पे लिखते हैं, अकाउंट पेएबल में। तो ये 10,800, तो इसको मैं रेज कर रहा हूँ यहाँ से। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो 55,200 में से पचपन हज़ार दो सौ माइनस थर्टी टू हंड्रेड जो कैश पे किए उसको माइनस कर देंगे। रिमेनिंग कैश का बैलेंस कितना होगा जी, 52,000, और प्लस इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट कितना है, 14,000, तो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हेड के नीचे लिखेंगे इक्वल टू 10,800 का क्या है, अकाउंट पेएबल प्लस 56,000 का कैपिटल माइनस 800 का एक्सपेंस है, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है दिसंबर 5 की।
Purchased office supplies by paying nine hundred dollar cash. देखें ऑफिस सप्लाईज पे किए हैं कितने की, कैश के ऊपर बाय किए हैं नौ सौ रुपये की। अब देखें जब ऑफिस सप्लाईज बाय करेंगे, जो चीज़ हम बाय करते हैं उसमें क्या होता है, इजाफा होता है, क्योंकि वो बिजनेस में इनफ्लो हो रही है, और उसके बदले में हम जो कैश पे करेंगे कैश में कमी होगी तो वो आउटफ्लो होगा, डिक्रीज होगा। तो ऑफिस सप्लाईज के हेड के नीचे हम क्या करेंगे, इनको लिखेंगे। तो ये ऑफिस सप्लाईज का हेड है यहाँ पे, ठीक है। तो दिसंबर फाइव नौ सौ रुपये की ऑफिस सप्लाईज हैं और उसके बदले में आपने क्या पे किया है, कैश पे किया है, तो नगद है तो नौ सौ रुपये कैश में क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो बावन हज़ार में से नौ सौ माइनस कर देंगे तो इक्यावन हज़ार एक सौ प्लस नाइन हंड्रेड की ऑफिस सप्लाईज प्लस फोर्टीन थाउजेंड का electrical equipment equal to accounting equation ten thousand eight hundred plus fifty six thousand minus eight hundred, ठीक है जी। तो हर बैलेंस जब भी करेंगे दोनों साइड्स क्या आनी चाहिए, बराबर आनी चाहिए। तो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है दिसंबर सिक्स की। दिसंबर सिक्स में जी completed electrical work and immediately collected one thousand cash for the work. आपने किसी को कोई सर्विसेज दी हैं, क्लाइंट की, इलेक्ट्रिकल का आपकी शॉप है तो किसी क्लाइंट की सर्विसेज दी हैं। अब देखिए जब आप किसी क्लाइंट को सर्विसेज देते हैं, वो चाहे कोई टीचर हो, लायर हो, डॉक्टर्स हो, ठीक है, या कोई कारीगर हो, जो भी हो, तो उसके बदले में उससे क्या करता है, इनकम लेता है जो कि उसकी रेवेन्यू होती है, ठीक है। तो एक तो ये रेवेन्यू है और उसी टाइम आपने कैश भी क्या है, रिसीव कर लिया है। तो कैश जब रिसीव करेंगे तो कैश में इजाफा होगा, तो प्लस वन थाउजेंड कैश में इजाफा, और उधर से रेवेन्यू है तो रेवेन्यू में भी इजाफा, वन थाउजेंड का रेवेन्यू में भी इजाफा। उसके बाद बैलेंस करेंगे fifty two thousand one hundred plus nine hundred plus fourteen thousand, तो ये account payable ten thousand eight hundred plus fifty six thousand plus revenue है वन थाउजेंड माइनस एट हंड्रेड।
नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है दिसंबर एट की। दिसंबर एट को है जी purchase thirty eight hundred dollar of office equipment on credit. अठतीस सौ का ऑफिस इक्विपमेंट बाय किया है उधार के ऊपर। तो एक तो ऑफिस इक्विपमेंट में इजाफा होगा और जब आपने उधार के ऊपर ख़रीदा है तो साफ ज़ाहिर है आपकी लायबिलिटी में भी क्या होगा, इजाफा होगा। तो ये ऑफिस इक्विपमेंट का हेड है, तो यहाँ पे ऑफिस इक्विपमेंट के हेड के नीचे लिखेंगे हम। यहाँ पे ऑफिस इक्विपमेंट का हेड है अठतीस सौ का ऑफिस इक्विपमेंट में इजाफा और उधार के ऊपर है तो ये आपकी लायबिलिटी है, तो इसमें भी अठतीस सौ रुपये का इजाफा करेंगे। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो ये आ जाएगा जी fifty two thousand one hundred plus nine hundred plus thirty eight hundred office equipment plus fourteen thousand का इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, तो इक्वल टू टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, इसमें ऐड करेंगे थर्टी एट हंड्रेड, तो ये फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हो जाएगा प्लस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड कैपिटल है plus one thousand revenue minus eight hundred. ठीक है, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन सॉल्व करते हैं। दिसंबर फिफ्टीन की है। दिसंबर फिफ्टीन को जी completed electrical work on credit in the amount of four thousand. अब देखें इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट आपने आ, किसी वर्क कंप्लीट किया, ठीक है। अब यहाँ पे ये गलती नहीं करनी कि आपने इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट खरीदा है, बल्कि किसी को सर्विसेज दी हैं, उसका इलेक्ट्रिकल वर्क क्या है कंप्लीट किया है फोर थाउजेंड रुपीज़ का। तो लेकिन अभी आपको क्या है पैसे नहीं मिले, ऑन क्रेडिट के ऊपर है, उधार के ऊपर यहाँ पे अकाउंट में भी लिखा हुआ है। देखिए जब उधार पे होगा तो वो फ्यूचर में पैसे आपने क्या करने होंगे, रिसीव करने होंगे। तो फ्यूचर में यहाँ पे हमारे पास है अकाउंट रिसीवेबल का हेड, जो पैसे हम उधा-, उधार पे लेने होते हैं वो रिसीवेबल या डेटर्स होते हैं हमारे, तो उनको क्या करेंगे रिसीवेबल में लिखेंगे। दूसरा आपका क्या है, ये रेवेन्यू है, इनकम है आपकी, तो रेवेन्यू के हेड के नीचे लिखेंगे। उसके बाद बैलेंस करेंगे Fifty two thousand one hundred cash plus four thousand account receivable plus nine hundred office supplies plus thirty eight hundred office equipment plus fourteen thousand का इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट। तो इक्वल टू फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हमारे पास क्या है, लायबिलिटी है, प्लस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड कैपिटल है, फाइव थाउजेंड रेवेन्यू हो जाएगा, माइनस एट हंड्रेड का एक्सपेंस हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है हमारे पास दिसंबर एटीन की। दिसंबर एटीन में purchase five hundred of office supplies on credit, पाँच सौ की ऑफिस सप्लाईज उधार के ऊपर खरीदी हैं। ठीक है, अब देखिए ऑफिस सप्लाईज का हेड कौन सा है हमारा, ये वाला नौ सौ का है जो, इसमें हमने क्या करना है, उधार के ऊपर पाँच सौ रुपये की ऑफिस सप्लाईज खरीदी हैं। अब देखिए सबसे पहले तो ऑफिस सप्लाईज में इजाफा होगा पाँच सौ का, और उधार के ऊपर है तो ये क्रेडिट है, हमने जो पैसे पे करने हैं इन फ्यूचर, तो पाँच सौ रुपये के अकाउंट पेएबल में लिखे हैं जो फ्यूचर में जाके हमने अदा करने हैं। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो ये है जगह fifty two thousand one hundred plus four thousand plus fourteen hundred plus thirty eight hundred. ठीक है, रेलिवेंट हेड के नीचे ही अमाउंट आनी चाहिए। तो ये फिफ्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड का अकाउंट पेएबल हो जाएगा plus fifty six thousand plus five thousand minus eight hundred. उसके बाद दिसंबर ट्वेंटी की ट्रांजैक्शन है, paid thirty eight hundred dollar cash for the office equipment purchased on December eight. आठ दिसंबर को आपने जो थर्टी एट हंड्रेड का इक्विपमेंट खरीदा था उधार के ऊपर, जो आपने देना था अठतीस सौ, ठीक है, दिसंबर एट को, तो वो आपने क्या किया है, अदा कर दिया। देखिए जब आप किसी के पैसे देने हों अदा कर देंगे तो एक तो आपके कैश में कमी हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि दूसरा आपके कर्जे में भी कमी हो जाएगी कि आपने पैसे देने थे अदा कर दिए हैं। तो कैश में से माइनस कर देंगे क्योंकि कैश अठतीस सौ आपसे चला जाएगा और उधर से आपकी लायबिलिटी में भी क्या हो जाएगी, अठतीस सौ की कमी हो जाएगी। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो बावन हज़ार एक सौ माइनस करेंगे अठतीस सौ, तो ये आ जाएगा forty eight thousand three hundred plus four thousand plus fourteen hundred plus thirty eight hundred plus fourteen thousand is equal to, इसमें से माइनस कर देंगे पंद्रह हज़ार एक सौ माइनस अठतीस सौ, eleven thousand three hundred plus fifty six thousand capital and five thousand revenue minus eight hundred expense. Next transaction है दिसंबर ट्वेंटी की हो गई, दिसंबर ट्वेंटी फोर की है। दिसंबर ट्वेंटी फोर की ट्रांजैक्शन है जी। Billed a client six hundred dollar for electrical work completed, the balance is due in thirty days. Billed का क्या मतलब होता है? देखिए उधार पे होता है, जब आपने किसी क्लाइंट का काम मुकम्मल किया है तो आपने उसको क्या किया है, बिल बना के सेंड कर दिया। तो बिल्ड अ क्लाइंट का मतलब है कि उधार के ऊपर है। Billed a client six hundred dollar for electrical work completed, वो पैसे कब मिलेंगे इन थर्टी डेज। देखिए एक तो आपने इन फ्यूचर जाके रिसीव करने हैं, कितनी अमाउंट है जी, सिक्स हंड्रेड, क्योंकि अकाउंट रिसीवेबल है, सर्विसेज दी हैं, और जब आप सर्विसेज देंगे तो उधर से क्या होगा, रेवेन्यू में भी इजाफा होगा सिक्स हंड्रेड का। उसके बाद बैलेंस करेंगे तो कैश का बैलेंस forty eight thousand three hundred plus one thousand और सॉरी फोर्टी सिक्स थाउजेंड और forty six hundred plus fourteen hundred plus thirty eight hundred plus fourteen thousand का इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट। तो इक्वल करेंगे eleven thousand three hundred plus fifty six thousand plus fifty six hundred minus eight hundred. दिसंबर ट्वेंटी एट की है next transaction. Received four thousand cash for the work completed on December fifteen को। देखिए दिसंबर फिफ्टीन को हमने एक काम मुकम्मल किया था जिसका हमें चार हजार रुपये मिलना था, हमने पहले उसको रिकॉर्ड कर दिया था। कहाँ पे रिकॉर्ड किया था जी, अकाउंट रिसीवेबल के ऊपर। अब हमें वो कब आके दिसंबर ट्वेंटी एट को हमने वो चार हजार रुपये जो कैश था वो हमने रिसीव कर लिया है। तो कैश में इजाफा होगा क्योंकि कैश इनफ्लो है और उधर से जो पैसे लेने थे वो हमने मिल गए हैं और वहां से हम माइनस कर देंगे, ठीक है। तो हमारे अकाउंट रिसीवेबल में कमी हो जाएगी।
उसके बाद बैलेंस करेंगे तो 48,300 में ये 4,000 ऐड करेंगे तो 52,300 प्लस यहाँ पे रिमेनिंग सिक्स सिक्स हंड्रेड बच जाएगा। 1,400 के ऑफिस सप्लाईज प्लस 3,800 का ऑफिस इक्विपमेंट प्लस 14,000 का electrical equipment equal to 11,300 plus 56,000 का कैपिटल, ये रेवेन्यू है, माइनस एट हंड्रेड का एक्सपेंस है। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है जी 28 की, दिसंबर 28 received fourth, sorry December 29 paid the assistant salary for the 1200 cash for this month. आपने एक असिस्टेंट हायर किया होता, ठीक है, जिसको आपने बार बारह सौ रुपये क्या है सैलरी दी है इस मंथ की। तो सैलरी बिजनेस का एक्सपेंस है, तो जब भी एक्सपेंस पे करेंगे कैश में कमी और इधर से एक्सपेंस के हेड के नीचे बारह सौ रुपये, उसके बाद बैलेंस करेंगे तो बावन हज़ार तीन सौ माइनस करेंगे बारह सौ तो ये इक्यावन हज़ार एक सौ आ जाएगा, plus six hundred plus fourteen hundred plus thirty eight plus fourteen thousand equal to eleven thousand three hundred plus fifty six thousand plus fifty six hundred और ये माइनस माइनस ऐड हो जाएंगे तो माइनस टू थाउजेंड, ठीक। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है थर्टी थर्टी की, दिसंबर थर्टी की है जी। दिसंबर थर्टी को paid 440 cash for this month utility bill. चार सौ चालीस रुपये आपने इस महीने का क्या किया जी, बिल पे किया है। तो जब बिल पे करेंगे ये भी बिजनेस का एक्सपेंस है तो कैश पे करेंगे, कैश में भी कमी और इधर से एक्सपेंस में चार सौ चालीस रुपये। उसके बाद बैलेंस करेंगे इक्यावन हज़ार एक सौ, इसमें से माइनस करेंगे चार सौ चालीस तो पचास हज़ार छः सौ साठ कैश आ जाएगा, plus six hundred plus fourteen hundred plus thirty eight hundred plus fourteen thousand is equal to eleven thousand three hundred plus fifty six thousand का कैपिटल प्लस फिफ्टी सिक्स हंड्रेड की रेवेन्यू और ये माइनस माइनस जमा हो जाएंगे टू फोर फोर ज़ीरो, तो ये आपका एक्सपेंस हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट ट्रांजैक्शन है हमारे पास दिसंबर थर्टी वन की। दिसंबर थर्टी वन को सी हैमिल्टन यानी कि Curtis Hamilton withdrew seven hundred cash for personal use. सात सौ रुपये कैश उन्होंने अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए विद ड्रॉ करवाए हैं। अब देखें जो भी बिजनेस कारोबार का मालिक अपने बिजनेस से विद ड्रॉ करवाएगा तो उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग। जब भी अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए कोई भी चीज़ विद ड्रॉ करवाए, मोस्टली कैश विद ड्रॉ करवाता है या गुड्स या कोई और चीज़ भी करवा सकता है वैसे। और अगर कैश विद ड्रॉ करवा रहा है तो कैश क्योंकि बिजनेस से आउटफ्लो हो जाएगा, ठीक है, कारोबार का मालिक बिजनेस में से पैसे ले रहा है तो बिजनेस में से कैश आउटफ्लो हो जाएगा। पहले भी कहा है कि बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने सोचना है और उसी के हिसाब से हमने ट्रांजैक्शन करनी है। तो माइनस सेवन हंड्रेड कर देंगे और उधर से ड्राइंग्स के हेड के नीचे, यहाँ पे हमारा ड्राइंग्स के हेड है तो ड्राइंग्स के हेड के नीचे सात सौ माइनस कर देंगे। उसके बाद क्या करना है, हमने बैलेंस करना है। तो पचास हज़ार छः सौ साठ माइनस सात सौ, तो उनचास हज़ार नौ सौ साठ जो हमारे पास है cash plus six hundred account receivable plus fourteen hundred office supplies thirty eight hundred office equipment plus fourteen thousand electrical equipment equal to eleven thousand three hundred के आपके अकाउंट पेबल है प्लस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड कैपिटल है माइनस सेवन हंड्रेड की ड्राइंग्स है प्लस फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का रेवेन्यू है माइनस टू फोर फोर ज़ीरो का एक्सपेंस है, ठीक है। तो ये थी लास्ट ट्रांजैक्शन और एंड पे आपने देखना है कि आपकी दोनों साइड्स का बैलेंस क्या है, बराबर आने चाहिए। accounting इक्वेशंस भी इसलिए कहा गया, ठीक है। Assets is equal to liabilities plus equities. तो अब एक बात और भी जहन में रखनी है कि ज़रूरी नहीं है कि अगर दोनों साइड्स बराबर हैं कि आपका क्वेश्चन भी ठीक होगा। हो सकता है आपने कैश के हेड की अमाउंट अकाउंट रिसीवेबल में जमा कर दी हो, लेकिन एंड पे बैलेंस तो बराबर आएगा, लेकिन हेड की अमाउंट जो होगी वो चेंज हो सकती है। तो यहाँ पे इक्वेशंस लिखेंगे, assets is equal to liabilities plus equities. देखिए सबसे पहले एसेट्स को जमा कर लेंगे, उनचास हज़ार नौ सौ साठ जमा सिक्स हंड्रेड, उसके बाद ऐड करेंगे फोर्टीन थाउजेंड और सॉरी फोर्टीन हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड के बाद thirty eight hundred plus fourteen thousand, तो ये आ जाएगी जी उनहत्तर हज़ार सात सौ साठ क्या है, एसेट्स की अमाउंट आ जाएगी। अब लायबिलिटी कितनी है जी, लायबिलिटी आपके पास है जी eleven thousand three hundred plus equity का बैलेंस क्या करें। अब देखिए इक्विटी के ये फोर कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, इनमें दो कंपोनेंट नेगेटिव हो रहे हैं और दो क्या हो रहे हैं, ऐड हो रहे हैं। तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड इसमें से माइनस करेंगे सेवन हंड्रेड ड्राइंग्स हो रही है और प्लस करेंगे रेवेन्यू फिफ्टी सिक्स हंड्रेड और इसमें से माइनस करेंगे एक्सपेंस टू फोर फोर ज़ीरो, तो ये आ जाएगी जी अट्ठावन हज़ार चार सौ साठ। तो ये दोनों साइडें बराबर होनी चाहिए, उनहत्तर हज़ार सात सौ साठ, तो इनको भी ऐड करेंगे प्लस इसमें कर देंगे अलेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, तो ये भी आ जाएगी sixty nine thousand seven sixty, ठीक है। तो ये है आपका accounting. और इसके अलावा बुक में आपको कुछ और भी अमाउंट्स दी गई हैं, जैसे कि एंडिंग बैलेंस ऑफ कैश दिया गया होगा वो है उनचास हज़ार नौ सौ साठ। ये कौन सा बैलेंस है, एंडिंग बैलेंस ऑफ कैश, तो ये बुक पे भी दिया गया, वहाँ से भी आप मैच कर सकते हैं, ठीक है। अकाउंट पेएबल का भी बैलेंस आपको दिया गया है बुक के ऊपर, तो ये अकाउंट पेएबल का एंडिंग बैलेंस जो आपकी लायबिलिटी है दिसंबर के एंड तक ये है अलेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो यहाँ से आप क्रॉस चेक थोड़ा सा वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये था जी problem 1-8A और इसका पार्ट रिक्वायरमेंट वन और टू हमने सॉल्व की है। और इसके अलावा अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप शेयर कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में आप अपना फीडबैक्स दे सकते हैं, क्वेश्चन कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर वीडियो पसंद आई हो तो ग्रुप में शेयर्स करें। And thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।